भारत की मदद से तालिबान ने पाकिस्तान को सबक सिखा दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ़ स्टैंडर्ड चार्टर ने बहुत बड़ा एक्शन ले लिया है चाइना के ऊपर। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। टीटीपी के खूनी हमलों के बीच अफ़गानिस्तान की तालिबान सरकार को ब्लैकमेल करने की कोशिश में जुटी पाकिस्तानी सेना, वहाँ की कठपुतली सरकार को करारा झटका लगा है। पाकिस्तान की सरकार ने तालिबान की सरकार पर टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। इसके लिए जहाँ पाकिस्तान ने लाखों अफगान शरणार्थियों को वापस भेज दिया, तो वहीं चारों तरफ़ ज़मीन से घिरे अफ़गानिस्तान के व्यापार को भी रोकने की कोशिश की है। पाकिस्तान को उम्मीद थी कि बॉर्डर को बंद करने से तालिबान झुक जाएगा, लेकिन अब अफगान सरकार ने इसका तोड़ निकाल लिया है। तालिबान ने ईरान में भारत के बनाए चाबहार और बंदर अब्बास बंदरगाह का इस्तेमाल दुनिया से सामान मंगाने और अपना माल भेजने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। इससे अफगान आयात निर्यात में 70 प्रतिशत की गिरावट आ गई है। यही नहीं, पाकिस्तान की सरकार ने पिछले साल अफ़गानिस्तान के आयात करने पर भी कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए थे। अफगान व्यापारियों से बैंक गारंटी मांगना शुरू कर दिया था। इससे तालिबान को व्यापार करने में दिक्कत आने लगी थी। इससे निपटने के लिए तालिबान ने भारत, ईरान, तजिकिस्तान से मदद मांगी और इसके बाद चाबहार के रास्ते व्यापार की शुरुआत हो गई। तालिबान के इस कदम से पाकिस्तान की चाल फेल हो गई है और अब तक अफगान सरकार दशकों से पाकिस्तान के कराची बंदरगाह के रास्ते दुनिया से आयात और निर्यात करता था। इससे पाकिस्तान को भारी कमाई होती थी, लेकिन अब व्यापार में 70 प्रतिशत की गिरावट आ गई है। पाकिस्तानी पत्रकार कामरान यूसुफ के मुताबिक इस व्यापार में सहयोग करने के लिए पाकिस्तान के बीस हजार लोगों को नौकरी मिली हुई थी, लेकिन अब उनकी जॉब पर भी संकट आ गया है। इससे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच तनावपूर्ण रिश्तों के कारण व्यापार में बहुत ज्यादा गिरावट आ गई है। वहीं तालिबान ने साफ कर दिया है कि वो अब अब, अब पाकिस्तान के आगे झुकेगा नहीं। पाकिस्तान की तालिबान को ब्लैकमेल करने की चाल बुरी तरीके से फेल हो गई है, तो वहीं पाकिस्तान के सामने टीटीपी का खतरा ठीक वैसे ही बना हुआ है। इससे पहले तालिबान नेता मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने व्यापार के लिए ईरान से चाबहार पोर्ट के इस्तेमाल की अनुमति की गुहार लगाई थी। इससे जहां तालिबान को कम टैक्स देना पड़ रहा है, वहीं समय भी बच रहा है। चाबहार पोर्ट की मदद से अब तालिबान यूरोप, खाड़ी देशों और भारत चीन से जुड़ गया है। चाबहार और बंदर अब्बास कराची पोर्ट के मुकाबले अफगानिस्तान से ज्यादा करीब है।
भारत ने चाबहार पोर्ट के विकास में अरबों रुपए का निवेश किया है और ये भारत को अफगानिस्तान के रास्ते मध्य एशिया से जोड़ता है। आपको बता दें, पाकिस्तान और तालिबान के बीच में ना अभी टेंशन और भी कई रूपों में बढ़ रही है। कतर में हाल फिलहाल में एक बैठक आयोजित हुआ था, जिस बैठक में पाकिस्तान ने सीधे सीधे कह दिया था कि अफगानिस्तान को, यानी कि तालिबान वाले अफगानिस्तान को मान्यता नहीं मिलनी चाहिए और हम मान्यता के खिलाफ में हैं। हालांकि कुछ ज्यादा ज्यादा ही बोल गया, क्योंकि खुद उसका मित्र देश चाइना उसकी मदद करने पर जुड़ा हुआ है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्टैंडर्ड चार्टर ने इस वक्त एक बड़ा एक्शन ले लिया है, वो भी चाइना के ऊपर ले लिया है, जो सुर्खियों में बन रहा है। दरअसल आपको बता दें, इस वक्त दुनिया की इकोनॉमी में ये कहा जा रहा है कि भारत ही है जो लगातार नए कीर्तिमान बना रहा है। भारत में शेयर बाजार और निफ्टी लगातार नए कीर्तिमान बना रहे हैं। देश में अर्थव्यवस्था की सेहत कैसी है, इसका संकेत सेंसेक्स और निफ्टी से भी मिलता है। सरकार के मुताबिक देश की अर्थव्यवस्था लगातार मजबूत हो रही है। बीते एक दशक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल और उनकी लीडरशिप से जुड़ी एक रिपोर्ट में कहा कि भारत की इकोनॉमी आने वाले समय में चीन का वास्तविक विकल्प बनकर उभर सकती है। भारत की आर्थिक नीतियों और देश की अर्थव्यवस्था पर सीएनएन की रिपोर्ट के मुताबिक कई विशेषज्ञों ने स्वीकार किया कि भारत चीन का वास्तविक विकल्प बन सकता है। इस रिपोर्ट में भारतीय शेयर बाजार के संवेदी सूचकांक नई ऊंचाई पर पहुंचने का जिक्र है। इसके मुताबिक प्रत्यक्ष निवेशी निवे, विदेशी निवेश भी लगातार बढ़ रहा है। बुनियादी ढांचे में मजबूत निवेश भी हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ चीन के अंदर प्रॉपर्टी का क्राइसिस बढ़ रहा है और आर्थिक संकट से भी चाइना जूझ रहा है। इसी वक्त स्टैंडर्ड चार्टर की इस नई एक्शन ने समझ लीजिए कि चाइना के लिए सबसे बड़ी मुश्किलें खड़ी कर दी है। स्टैंडर्ड चार्टर ने अपने नए सब्सक्रिप्शन क्लाइंट्स के लिए देने से मना कर दिया है। लंदन के हेडक्वार्टर ने क्या कहा है कि कमर्शियल रीजंस हैं जिसकी वजह से हम ये फैसला लेने चाह रहे हैं, क्योंकि 2024 में युवान की स्थिति भी हमें कुछ अच्छी नहीं दिख रही है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, वियोन की रिपोर्ट है। ये कहा जा रहा है कि स्टैंडर्ड चार्टर ने नए चाइना में कोई भी इन्वेस्टमेंट को लेकर हॉल्ट डाल दिया है, यानी कि अभी कोई भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर नहीं करने वाला है स्टैंडर्ड चार्टर। और इन्होंने इसके लिए बताया है कि ये कमर्शियल रीजंस हैं।
असल वजह क्या बताई जा रही है? मीन जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट 33 प्रतिशत तक डाउन हो गया है। करीब एक बिलियन डॉलर हिट हुआ है चाइना की वजह से। ये 26 अक्टूबर 2023 का रिपोर्ट है। स्टैंडर्ड चार्टर ने उस दिन उस वक्त ये कहा कि जो हमारा प्रॉफिट था वो प्रॉफिट 33 प्रतिशत तक गिर गया और इस वजह से हमने करीब एक बिलियन डॉलर का लॉस किया है, खास तौर पर रियल इस्टेट और बैंकिंग सेक्टर की वजह से। स्टैंडर्ड चार्टर ने 700 मिलियन डॉलर के कई ऐसे स्टैंडर्ड चार्टर ने 700 मिलियन डॉलर का एक स्टेक रखा था चाइना के बोहाई बैंक में, एक सौ छियासी मिलियन डॉलर का चाइनीज कमर्शियल रियल एस्टेट में। इस तरीके से कई सेक्टर थे जहां पर पैसे लगा रखे थे इस बैंक ने भी, और जैसे ही रियल एस्टेट सेक्टर डूबा वैसे ही चाइना के अंदर खोले गए इस बैंक पर भी असर पड़ने लगा। ब्लूमबर्ग की एक खबर देख सकते हैं, सिर्फ स्टैंडर्ड चार्टर ही नहीं एचएसबीसी को भी यहां पर मुसीबतों का सामना करना पड़ा है। अक्टूबर महीने में तो बहुत बुरी हालत देखने को मिली थी, हालांकि उसके बाद कुछ हद कुछ हद तक यहाँ पर बैंकों में सुधार देखने को मिला था, पर इसके बावजूद ये सारे बड़े बैंक यहाँ पर अब चिंताओं में पड़ गए हैं कि आने वाले समय में क्या होगा किसी को कुछ पता नहीं है। ऐसे में जो पैसा है उस पैसे को लगाने से पहले ये सौ बार सोचना चाह रहे हैं। आपको बता दें, स्टैंडर्ड चार्टर की वैसे तो जो इनकम है वो बहुत अच्छी रह रही है, लेकिन चाइना के साथ जो इनकम है वो इनकम यहाँ डूबती हुई दिख रही है। यही वजह है कि इन्होंने अपने पैर खींचने शुरू कर दिए हैं। खैर, आने वाले समय में चाइना को और भी कई मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।